नमस्कार दोस्तों, CE ONLINE Classes में आपका स्वागत है। अभी हमारा आज का जो टॉपिक है वो है repo rate और reverse repo rate. तो repo rate और reverse repo rate क्या है ये जानेंगे हम। तो जो repo rate है वो इस प्रकार है कि जो बैंक हैं, कमर्शियल बैंक, वो आरबीआई से जब पैसा उधार लेते हैं तो उस पैसे पे जो उधार लिया पैसा है उस पे जो ब्याज दर वो चुकाते हैं उसको repo rate कहते हैं। सिंपली इसको इस तरह समझा जा सकता है जैसे कि कोई व्यक्ति पैसे की ज़रूरत होने पे बैंक से पैसा लेता है और उस पर ब्याज देता है। उसी प्रकार कॉमर्शियल बैंक हैं जो, जैसे हमारा एसबीआई है, पीएनबी है, ये सभी बैंक जो आम जन के यूज़ में हैं वो आपके कॉमर्शियल बैंक हैं। और वो जो आरबीआई से पैसे लेते हैं और उस पर जो ब्याज ब्याज चुकाते हैं उसको repo rate कहते हैं। और कॉमर्शियल बैंक आरबीआई से तब कर्जा लेते हैं जब उनके पास पैसे की कमी होती है और वो लोग इसी पैसे को बाज़ार में लोगों को कर्ज के रूप में देते हैं। Repo rate का आम जनजीवन पे क्या असर पड़ता है? अगर बैंक को कम ब्याज दर पे आरबीआई लोन देता है, माना मतलब बैंक को आरबीआई पैसा दे रहा है और उसी पैसे को बैंक आम जन को ब्याज उधार के रूप में देते हैं, कर्ज के रूप में देते हैं, तो अगर वो ज़्यादा होगा repo rate तो personal loan, home loan, car loan है जो, उनकी ब्याज दर भी ज़्यादा होगी। और अगर ब्याज दर repo rate कम होगा तो आपके जो कर्ज हैं उनका ब्याज दर भी कम होगा। ए! और reverse repo rate क्या है? Reverse repo rate है जब कॉमर्शियल बैंक आरबीआई के पास अपना पैसा जमा करते हैं। जैसे हम बैंक के पास अपना पैसा जमा करते हैं उसी तरह कॉमर्शियल बैंक हैं जैसे एसबीआई है, वो reserve bank of India RBI के पास पैसा जमा करता है और उस पैसे पे आरबीआई जो उसको एक तरफ से जैसे हमें बचत खाते पे बैंक ब्याज देते हैं उसी तरह का ब्याज देता है, तो उसे reverse repo rate कहते हैं। और यह हमेशा repo rate से कम होता है, मतलब आरबीआई जो ब्याज देता है वो आरबीआई जो ब्याज लेता है उससे कम होता है। मतलब तो आरबीआई इसी तरह से पैसे कमाता है कि आरबीआई जो पैसा दे रहा है उस पैसे से, उस पैसे पे ज़्यादा ब्याज लेता है और जो पैसा अपने पास रख रहा है उस पैसे पे कम ब्याज देता है। उसी तरह बैंक भी करते हैं और यही बैंकों की कमाई का सोर्स होता है। आम आदमी के जीवन पे reverse repo rate का क्या असर पड़ता है? तो देखिए, जब कभी बैंक के पास नकद ज़्यादा हो जाता है तो वो देश की महँगाई बढ़ने के खतरे, तो जब बैंकों के पास पैसा ज़्यादा होता है तो देश में महँगाई बढ़ने का खतरा बढ़ जाता है। ऐसे में RBI reverse, reverse repo rate बढ़ा देता है, जिससे कॉमर्शियल बैंक ज़्यादा रकम आरबीआई के पास जमा करते हैं। मतलब माना समझ लीजिए कि अगर आपको आ, अगर महँगाई बढ़ गई है और जो आपके बैंक हैं वो ब्याज दर बढ़ा देते हैं, बचत की ब्याज दर को बढ़ा देते हैं और ज़्यादा लोग उसको उसमें बैंक में पैसा जमा करते हैं। इस उसी तरह से कमर्शियल बैंक भी करते हैं, जिससे महँगाई का खतरा कम हो जाता है। तो देखो reverse repo rate और repo rate में क्या अंतर है। तो हमने देखा reverse repo rate और repo rate. तो repo rate हो गई वह दर जिसपे आरबीआई कमर्शियल बैंक को पैसा उधार देता है, और रिवर्स हो गई, reverse repo rate वो हो गई जिसपे आरबीआई वाणिज्य बैंकों से धन उधार लेता है या अपने पास जमा करता है। Repo rate reverse repo rate से अधिक होता है हमेशा, और इसका उपयोग मुद्रा स्फीति, इन्फ्लेशन और धन की कमी, डिफिशियंसी ऑफ फंड को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है repo rate का प्रयोग। इसका उपयोग और जो reverse repo rate है उसका उपयोग किया जाता है नकदी प्रवाह को मैनेज करने के लिए, जो कैश फ्लो है उसको मैनेज करने के लिए। Repo rate इसमें सिक्योरिटी की बिक्री शामिल है, जैसे भविष्य में रिपर्चेज किया जा सके। और reverse repo rate में इसमें एक खाते से दूसरे खाते में धन ट्रांसफ़र करने संबंधित है। जैसे करंट में repo rate चार परसेंट है और reverse repo rate तीन दशमलव दो पाँच परसेंट है। तो आपने सुना होगा जैसे जब आरबीआई की त्रैमासिक समीक्षा आती है उसमें कभी आरबीआई का repo rate जैसे वो चार है तो उसको तीन दशमलव पाँच या तीन दशमलव सात पाँच कर देते हैं, उसी तरह से reverse repo rate को भी घटाते हैं। तो ये सब इन सारी चीज़ों के लिए किया जाता है, मुद्रास्फीति के को, को कंट्रोल करने के लिए, धन की कमी को नियंत्रित करने के लिए, नकदी के प्रवाह को वो करने के लिए, मैनेज करने के लिए। तो ये हमने देखा repo rate और reverse repo rate. तो दोस्तों इस तरह के वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.